दोस्तों आज के हमारे इस video का टॉपिक है difference between kilowatt and KVA, मतलब कि किलोवाट और kva इन दोनों में क्या अंतर होता है। दोस्तों यह क्वेश्चन इलेक्ट्रिकल के इंटरव्यू के नज़रिए से भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस video के अंत में मैं आपको हमेशा की तरह इंटरव्यू के अंदर आपको क्या बोलना है वो भी आपको बताऊंगा, जो आप इंटरव्यू में बोल के अपना इंप्रेशन काफ़ी अच्छा बना सकते हो। तो दोस्तों आज के हमारे इस video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पे दो वर्ड दिख रहे हैं, एक तो दिख रहा है हमारा किलोवाट और एक दिख रहा है आपको kva। तो दोस्तों पहले हम थोड़ा इन दोनों को समझ लेते हैं क्या कि ये दोनों होता क्या है इलेक्ट्रिकल के अंदर। दोस्तों एक चीज़, सबसे पहली चीज़ आपको ये याद रखनी है कि हमारी ये दोनों जो चीज़ है किलोवाट और kva, ये दोनों ही हमारी पावर है। पावर का मतलब हमारे इलेक्ट्रिकल के अंदर की ताकत, किलोवाट भी हमारी पावर होती है और kva भी हमारी पावर होती है। अब दोस्तों हमारी ये दोनों ही पावर होती है, तो किसी उपकरण का नाम तो हमारा किलोवाट में होता है और किसी उपकरण का नाम हमारा kva में होता है। जैसे अधिकतर आपके मन में ये भी क्वेश्चन आता है कि हमारा जो Transformer होता है उस Transformer की रेटिंग तो kva में होती है, पर हमारी जो motor होती है उस motor की रेटिंग किलोवाट में होती है। तो इसके ऊपर तो मैंने ऑलरेडी एक video बना रखा है, अगर आपको वह video देखना है तो इसी video के मैं एंड स्क्रीन सेशन डाल दूंगा, आप वहाँ से वो video देख लीजिएगा। पर दोस्तों इस video के अंदर मैं आपको बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ कि आखिर किलोवाट क्या होता है और kva क्या होता है, और फिर बाद में मैं आपको बताऊंगा कि इन दोनों में difference क्या होता है। तो दोस्तों ये चीज़ तो मैंने आपको बता दी कि ये दोनों ही हमारी पावर होती है। तो दोस्तों ये दोनों पावर अलग-अलग कैसे हैं, तो दोस्तों इसको आप एक काफ़ी अच्छे उदाहरण समझ सकते हैं। जैसे कि हमारी motor है, ठीक है, ये एक हमारी motor है। अब इस motor को चलाने के लिए मैं क्या करूंगा दोस्तों, सिंगल फेज की motor मान लेते हैं, तो मैं इसके अंदर एक फेज और एक न्यूट्रल जोड़ूंगा, ठीक है, यही करूंगा इस motor को चलाने के लिए। तो दोस्तों जब मैं इस motor को चलाने के लिए सप्लाई जोड़ता हूँ तो इस सप्लाई के द्वारा मैं इसके अंदर क्या करता हूँ, हमारी इलेक्ट्रिकल की पावर को भेजता हूँ, मतलब हमारी इलेक्ट्रिकल की एनर्जी को भेजता हूँ। तो दोस्तों असलियत में मैंने इसके अंदर कितनी एनर्जी भेजी वो तो हो जाती है हमारी kva। kva का मतलब होता है दोस्तों हमारी टोटल पावर, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, टोटल पावर। अभी आपको इसको और आसान शब्दों में समझा दूंगा। और इसके अलावा असलियत में हमारी जो motor है उस motor ने कितनी पावर को यूज करा वो कहलाती है हमारी किलोवाट, मतलब इसको बोलते हैं हम रियल पावर। तो दोस्तों इन दोनों का आप ऐसे समझ सकते हो, मैंने यहाँ लिखा है kV जो होती है वो kV होती है पूरी पावर, जितनी हमने पावर भेजी, जितनी हमारी इलेक्ट्रिकली पावर गई वो पूरी पावर हमारी kV होगी। पर दोस्तों हमारी असलियत में motor ने कितनी पावर को उपयोग करा वो कहलाएगी किलोवाट, मतलब जितनी पावर उसने उपयोग में ली। क्योंकि दोस्तों जब भी हम किसी उपकरण को इलेक्ट्रिकल एनर्जी को भेजते हैं, जैसे हमने इसके अंदर फेस और न्यूट्रल भेजा, तो दोस्तों क्या होता है कुछ ना कुछ लॉस हो जाता है बीच के अंदर, या फिर हमारे जो उपकरण उस उपकरण के अंदर भी कुछ लॉस हो जाते हैं। लॉस का मतलब आप ये समझ सकते हो वेस्ट हो गई, हमारे इलेक्ट्रिकल के अंदर कुछ ऐसी एनर्जी है जो वेस्ट हो गई इस motor को चलाने के बीच में ही। तो दोस्तों अब आपको ये बेसिक सा थोड़ा क्लियर हो गया होगा। अब मैं आपको इसको थोड़ा सा और अच्छे से समझा देता हूँ ताकि आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि हमारी जो kV होती है वो kV होती है पूरी पावर, यानी हमारी इलेक्ट्रिकल के अंदर जितनी एनर्जी भेजी वो पूरी एनर्जी। तो दोस्तों हम इलेक्ट्रिकल के अंदर एनर्जी कैसे भेजते हैं, तो हम क्या करते हैं कि तो वोल्टेज भेज देते हैं और हमारा एक करंट भेज देते हैं। तो ये दोनों जैसे ही भेजते हैं तो हमारे इलेक्ट्रिकल के अंदर पूरी एनर्जी चले जाती है। तो हमारा वोल्टेज और करंट को भेजने के बाद में जो बनता है वो बन जाता है हमारा kva। करंट को हम आई से प्रेजेंट करते हैं, इसलिए मैंने यहाँ आई लिखा है। इसके अलावा आप ऐसे भी लिख सकते हैं वोल्टेज इंटू ए एम्पियर, ठीक है, तो ये हो गया VA। पर दोस्तों इसके अलावा हमारा जो किलोवाट होता है वो किलोवाट मैंने आपको बताया था कि आखिर हमारी motor ने कितनी पावर को उपयोग में लिया। तो हमारी motor ने वोल्टेज भी गया motor के अंदर, एम्पियर भी गया। पर दोस्तों हमारी जो motor होगी उस motor के अंदर कुछ लॉस होते हैं। कुछ लॉस का मतलब जैसे मैंने आपको बताया कुछ वेस्ट पावर, वेस्ट पावर।
तो जो वेस्ट पावर है वो वेस्ट पावर भी यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाती है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, वो जो वेस्ट पावर होती है वो होती है हमारी Power factor के फॉर्म में। आपने कई बार सुना है हमारे इलेक्ट्रिकल के अंदर Power factor होता है, तो जो Power factor होता है वो Power factor हमारा किलोवाट के अंदर इंक्लूड होता है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ जो वेस्ट है वो वेस्ट है हमारा Power factor. तो दोस्तों देखिए अब आपको सब चीज क्लियर हो जाएगी। हमने वोल्टेज और करंट को मल्टीप्लाई कर लिया तो हमारा क्या गया वी ए, और अगर हमारी कभी बड़ी वैल्यू हो जाती है तो क्या कर देते हैं हम इसके आगे किलो लगा देते हैं, के लगा देते हैं, तो ये हो जाता है हमारा kva, ठीक है। पर दोस्तों किलोवाट के केस में होता है, ये होता है हमारा डब्ल्यू, मतलब ये होता है वाट। तो ये वाट के इसके अंदर हमारा जो Power factor होता है यानी हमारी जो वेस्ट पावर होती है वो वेस्ट पावर भी मल्टीप्लाई होती है। इन तीनों को मल्टीप्लाई करता हूँ तो आ जाता है हमारा वाट, और अगर बड़ी संख्या है तो इसलिए मैं यहाँ कर देता हूँ ये भी किलोवाट। दोस्तों एक बात जान लीजिए, अगर आप इस बात को इंटरव्यू के अंदर बोलोगे तो आपका जो इंप्रेशन है वो ऐसा लगेगा कि आपको प्रैक्टिकल नॉलेज है। तो दोस्तों हमको ये चीज ध्यान रखनी है, हमारी जो kva होती है वो kva उस उपकरण की रेटिंग होती है जो आउटपुट में हमारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी को निकालती है। जैसे ये है कि हमारा कोई उपकरण है, इस उपकरण के इनपुट में, इनपुट में हमने जो सप्लाई दी वो दी इलेक्ट्रिकल की सप्लाई, ठीक है, और इसके जो आउटपुट में सप्लाई निकल रही है वो वापस से निकल रही है हमारी इलेक्ट्रिकल की सप्लाई। तो दोस्तों इसकी जो रेटिंग होगी वो हो जाएगी हमारी kva के अंदर। पर दोस्तों अगर वही बात करें कि हमने इनपुट में तो दी electrical energy, electrical energy three phase supply, single phase supply कोई सी भी दी, पर आउटपुट में जो हमको मिली वो मिली हमारी मैकेनिकल एनर्जी। तो जो भी ये उपकरण होते हैं उनकी जो रेटिंग होती है उनकी रेटिंग हो जाती है हमारी किलोवाट के अंदर। दोस्तों अभी आपके मन में ये क्वेश्चन आ गया होगा कि किलोवाट के केस में तो समझ आ रहा है कि हमारी जो motor होती है वो motor आउटपुट में मैकेनिकल एनर्जी निकालती है, तो इसकी रेटिंग किलोवाट में हो गई। पर हमारी जो एमसीबी होती है या फिर हमारे जो भी सर्किट ब्रेकर होता है वो सर्किट ब्रेकर भी आउटपुट में तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को ही निकालते हैं ना, तो उनकी रेटिंग kva में क्यों नहीं होती है? तो दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, हमारे जो सर्किट ब्रेकर होते हैं जैसे बड़े सर्किट ब्रेकर जैसे एसीबी हो गया, वीसीबी हो गया, तो उन सब की रेटिंग तो हमारे kVA के अंदर ही होती है। पर जो हमारे जो छोटी सर्किट ब्रेकर होते हैं, जैसे अगर हम एमसीबी की बात करें, एमसीसीबी की बात करें, तो दोस्तों इनकी जो रेटिंग होती है वो होती है एम्पियर के अंदर। आपने पता है कि हमारी जो एमसीबी होगी वो एमसीबी है कोई तिरसठ एम्पियर की, कोई है बीस एम्पियर की, इस तरीके से होती है। तो दोस्तों इसकी रेटिंग भी हमारी kVA के अंदर ही होती है। वो कैसे होती है देखिए, इसके अंदर क्या होता है, जो भी हमारा सर्किट ब्रेकर है, चाहे एमसीबी है या एमसीसीबी है, इनके जो वोल्टेज होते हैं वो वोल्टेज फिक्स होते हैं। जैसे हमारा जो एमसीबी है, इस एमसीबी को मैं उपयोग में लूंगा चार सौ पंद्रह वोल्टेज पे, तो वोल्टेज इसके अंदर फिक्स कर दिया और एम्पियर उन्होंने हमको बता दिया तिरसठ एम्पियर की एमसीबी है, तो एम्पियर यहाँ पे फिक्स हो गया। तो यहाँ पे तिरसठ एम्पियर एमसीबी फिक्स हो गई, वोल्टेज उन्होंने फिक्स बता रखा है चार सौ पंद्रह, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा वीए। पर हमारी जो एमसीबी होती है ये छोटे एम्पियर में उपयोग में ली जाती है, तो इसकी रेटिंग वीए में ही फिनिश हो जाती है। अगर इसकी रेटिंग एक हज़ार के ऊपर जारी होती है तो यहाँ पे केबी आ जाता, तो ये उपकरण भी हमारा kva के अंदर ही आता है। मतलब आपको इतना सा ध्यान रखना है कि ऐसा उपकरण जो आउटपुट में इलेक्ट्रिकल एनर्जी को निकाल रहा है वो उसकी रेटिंग हमेशा हमारे kVA में होगी। इसके अलावा आप एक और चीज़ भी याद रख सकते हैं कि जिस भी उपकरण की नेम प्लेट पे, जिस भी उपकरण की नेम प्लेट पे, चाहे वो motor हो या फिर कोई भी उपकरण हो, उसकी नेम प्लेट पे अगर आपको Power factor की वैल्यू दिख रही है ना, Power factor की वैल्यू दिख रही है कि Power factor इसका जीरो पॉइंट एट है या Power factor इसका जीरो पॉइंट नाइन है, ऐसा दिख रहा है कि इसके अंदर वेस्ट पावर कितनी है, तो उसकी रेटिंग आपको हमेशा किलोवाट के अंदर ही मिलेगी।
और दोस्तों ऐसा किस लिए होता है कि हमारे जो आउटपुट में जिसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिल रही है उसकी रेटिंग kva में क्यों होती है? तो दोस्तों ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे जो इलेक्ट्रिकल के लोड होते हैं वो लोड अलग अलग टाइप्स के होते हैं। जैसे हमारी जो motor हो गई, कोई हमारा लैंप हो गया, या फिर हमारा फ्रिज हो गया, टीवी हो गया, हमारे जो इलेक्ट्रिकल के लोड होते हैं वो लोड अलग अलग टाइप के होते हैं। तो इनके अंदर हमारी जो पावर वेस्ट होती है वो पावर वेस्ट हमेशा फिक्स नहीं होती है, किसी के अंदर ज़्यादा होगी, किसी के अंदर कम होगी और किसी के अंदर होगी ही नहीं। तो इसी वजह से जिस उपकरण के आउटपुट में हमको इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिल रही होती है उस उपकरण की रेटिंग हमको kva में ही मिलती है, क्योंकि उसमें हम कोई सा भी लोड जोड़ सकते हैं, उसके अंदर जो वेस्ट पावर है वो वेस्ट पावर कुछ भी हो सकती है। और दोस्तों कभी आपको किलोवाट से kva में बदलना है कि आपकी वैल्यू कोई किलोवाट के अंदर है और उसको kva में बदलना है, तो आपको क्या करना है, जैसे मैंने आपको बताया था किलोवाट जो होता है इसके अंदर क्या होता है, वोल्टेज मल्टीप्लाई बाय एम्पियर और इसके साथ में होता है एक Power factor, पर kva के केस में Power factor नहीं होता है। तो दोस्तों मैं क्या करूंगा, इस Power factor को वापस से इसमें से किलोवाट में से निकाल दूंगा। जो हमारी किलोवाट की वैल्यू आई थी इस किलोवाट के अंदर से वापस से Power factor को निकाल दूंगा भाग करके। तो दोस्तों मेरी जो वैल्यू आ जाएगी वो वापस से वैल्यू आ जाएगी हमारी kva के अंदर। और दोस्तों अगर कभी मेरे को kva को किलोवाट में बदलना है तो मेरे को क्या करना पड़ेगा कि वोल्टेज और एम्पियर तो यहाँ पे मेरे को मिल रहा है, पर मेरे को यहाँ पे सिर्फ Power factor, हमारा जो Power factor उस Power factor यहाँ मल्टीप्लाई कर दूंगा और जो हमारा जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा हमारा आंसर किलोवाट के अंदर। तो दोस्तों अगर आपसे इंटरव्यू के अंदर इसके बारे में क्वेश्चन किया जाता है कि वो किलोवाट और kva में क्या अंतर होता है, तो आपको सिर्फ एक लाइन बोलनी है, the difference between kilowatt and KVA is the power factor. मतलब कि हमारे किलोवाट और kva में जो difference होता है वो सारा का सारा Power factor के ऊपर ही होता है। और इसके साथ में आप ये भी लाइन बोल सकते हो KVA is known as total power, मतलब हमारी जो kVA होती है वो kVA हमारी पूरी पावर, टोटल पावर होती है, and the kilowatt is the real power. पर हमारी जो किलोवाट होती है वो किलोवाट हमारी रियल पावर होती है कि हमने कितनी उपयोग करी पावर, वह पावर होती है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज के इस video के माध्यम से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताना। अगर आपका कोई भी सवाल इस video के प्रति इलेक्ट्रिकल जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।